क्योंकि अगर दिल्ली में किसानों को आने से रोकने का कोई फैसला लिया गया है तो यह केंद्र सरकार का विषय है, लेकिन हरियाणा और पंजाब बॉर्डर पे अगर किसानों को हरियाणा राज्य की पुलिस रोक रही है तो फिर यह सोचने वाला विषय है कि हरियाणा राज्य को किस अधिकार से यह शक्ति मिली है, कौन से प्रावधान से शक्ति मिली है। क्योंकि कोई भी एक राज्य दूसरे राज्य की सीमा को नहीं बंद कर सकता। कि जिस तरह से किसानों को रोका जा रहा है उसको देख करके ऐसा लगता है मानो बाबर की तुलुगमा युद्ध नीति अपनाई जा रही हो। जी हां, बाबर की तुलुगमा युद्ध नीति यानी तुलुगमा घेराबंदी बहुत फेमस रही है। कुछ उसी तरह की घेराबंदी सड़कों पर अगर आप देखेंगे तो आपको किसानों की दिखेगी। सरकार बाबर की तुलुगमा नीति की तरह सड़कों को घेर रही है। मैं आपको इस दृश्य से दिखाऊंगा। ये इस तरह की घेराबंदी और ऊपर से आंसू गैस के गोले, पैलेट गन अपने ही देश के किसानों पर फेंकना। हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी लखनऊ से। दोस्तों, किसान आंदोलन को रोकने के लिए कौन सी सरकार कटीले तार लगा रही है, दीवार पर बॉर्डर खड़ा कर रही है, यह पता करना बाकी है। बाकी क्यों है? क्योंकि अगर दिल्ली में किसानों को आने से रोकने का कोई फैसला लिया गया है तो यह केंद्र सरकार का विषय है, लेकिन हरियाणा और पंजाब बॉर्डर पे अगर किसानों को हरियाणा राज्य की पुलिस रोक रही है तो फिर यह सोचने वाला विषय है कि हरियाणा राज्य को किस अधिकार से यह शक्ति मिली है, कौन से प्रावधान से शक्ति मिली है। क्या केंद्र सरकार ने उनको ऐसा निर्देश दिया है? जी हां, यह निर्देश अनुच्छेद 355 के अंतर्गत होना चाहिए। तो क्या ऐसा कोई निर्देश दिया गया है? क्योंकि कोई भी एक राज्य दूसरे राज्य की सीमा को नहीं बंद कर सकता। खैर, इस पर तो मैं बाद में चर्चा करूंगा। असली बात यह है कि जिस तरह से किसानों को रोका जा रहा है उसको देख करके ऐसा लगता है मानो बाबर की तुलुगमा युद्ध नीति अपनाई जा रही हो। जी हां, बाबर की तुलुगमा युद्ध नीति यानी तुलुगमा घेराबंदी बहुत फेमस रही है, जिसका प्रयोग करके वह अपने सैनिकों को सुरक्षित करता था और दुश्मनों को मारता था। कुछ उसी तरह की घेराबंदी सड़कों पर अगर आप देखेंगे तो आपको किसानों की दिखेगी। सरकार बाबर की तुलुगमा नीति की तरह सड़कों को घेर रही है। मैं आपको इस दृश्य से दिखाऊंगा। ये चार्ट है, ये देखिए तुलुगमा नीति है। इस तरह से ये खंदक खोद दी गई है यहां देखिए बैरिकेटिंग कर दी गई है और उस जमाने में यहां से तोपें लगा करके गोले दागे जाते थे। तोपें तो नहीं, लेकिन आंसू गोला ऊपर से गिराया जा रहा है, क्योंकि उस जमाने की तुलना में अब टेक्निक बदल गई है। तो अपने ही देश के लोगों को रोकने के लिए इस तरह की घेराबंदी और ऊपर से आंसू गैस के गोले, पैलेट गन अपने ही देश के किसानों पर फेंकना, ये लोकतंत्र के लिए शुभ है। किसान क्या मांग रहे हैं? अपने उपज के दाम, और इस मांग के लिए ही तो नारा लगाया था नरेंद्र मोदी जी ने 2013-14 में, 2022 में 21 में भरोसा दिलाए थे कि हम इनकी मांग पर काम कर रहे हैं। तो किसानों को रोकने के लिए मोदी जी जो टेक्निक अपना रहे हैं, चाहे खट्टर सरकार अपना रही है, वो बाबर की तुलगुमा पद्धति है। और एक बात और, चाहे दांडी मार्च का आप इतिहास पढ़ लें जो महात्मा गांधी जी ने किया था, या नमक सत्याग्रह आंदोलन जो आंध्र प्रदेश के तट पर हुआ था उसका इतिहास पढ़ लें, कभी भी आम जनता को रोकने के लिए इस तरह की बाड़ेबंदी अंग्रेजी सरकार ने नहीं की थी, ब्रिटिश हुकूमत ने भी नहीं की थी। तो क्या अपने देश की संविधान से चलने वाली लोकतांत्रिक चुनाव के माध्यम से पैदा होने वाली मोदी सरकार अंग्रेजी सरकार को मात दे रही है? ऐन चुनावी वक्त पर कोई भी सरकार जिसको चुनाव में जाना है वो ऐसे क्रूर कदम कैसे उठा सकती है? क्यों उसको डर नहीं है जनता के वोट का? आप छत्तीसगढ़ में देखिए, हसदेव के जंगल काटे जा, छत्तीसगढ़ के लोग घर से बाहर निकलकर सरकार के खिलाफ आंदोलनरत हैं। मणिपुर जल रहा है विगत आठ महीने से नौ महीने से आप देख ही रहे हैं। लद्दाख के लोगों को शेड्यूल सिक्स का संरक्षण देने का वादा किया गया था, वो नहीं दिया, लद्दाख के लोग भी सड़क पर हैं। और अब पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के किसानों का ये हुजूम, कर्नाटक से आने वाले किसानों को भोपाल में बंद कर दिया गया है, रेलवे स्टेशन पर ऊपर छत पर उनको यूं ही बैठा दिया गया है। ये सरकार इतना दमन कैसे कर सकती है? हमारा संविधान क्या कहता है इस पर? भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 में हमको कहीं आने जाने का अधिकार है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 में हमको संगठन बनाने का अधिकार है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 में हमको बोलने का अधिकार है। इन्हीं अधिकारों को आजादी का अधिकार कहा जाता है, स्वतंत्रता का अधिकार कहा जाता है।
जिस पर कुछ युक्तियुक्त सीमा तक प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। अगर उससे ज्यादा लगाना है तो फिर आपातकाल की घोषणा करनी पड़ेगी। जिस तरह से सड़कों को बंद किया जा रहा है, आंसू गोले बरसाए जा रहे हैं, पैलेट गन से गोलियां दागी जा रही हैं किसानों पर, अपने ही देश के किसानों पर, यह आपातकाल की घोषणा होने पर भी संभव नहीं है कि ऐसा कुछ किया जा सके। बिना आपात की घोषणा के ही सरकार यदि ऐसा कर रही है तो उसको चुनावों का डर क्यों नहीं है? कहीं ऐसा तो नहीं कि ईवीएम पर भरोसा है चुनाव जिताने का, या कहीं ऐसा तो नहीं कि चुनाव कराना ही नहीं है। अगर यह सरकार इतनी बड़ी आबादी के खिलाफ निर्णय ले सकती है, अभी बिहार में रेलवे भर्ती के खिलाफ आंदोलनरत विद्यार्थियों पर लाठीचार्ज की गई है, तो अगर कोई सरकार इतने बड़े पैमाने पर भारत के हर राज्य में, हर इलाके में, हर तरह की मांग को कुचलने के लिए हिंसा का प्रयोग कर रही है, बल का प्रयोग कर रही है, वह अभी तब जबकि चुनाव में जाना है, तो चुनाव जीतने का उसको भरोसा कैसे है? ये बहुत बड़ा सवाल है। ये वह सवाल है जो संविधान के अस्तित्व और लोकतंत्र के बचे रहने से जुड़ा हुआ है। आखिर इस संविधान के रहते हुए कोई सरकार इतनी क्रूर कैसे हो सकती है जो अधिकार इसको मिला ही नहीं है? जी हां, यह दावे के साथ मैं कह सकता हूं संविधान की व्याख्या के आधार पर कि सरकार बहुत सारा कुछ ऐसा कर रही है जो संविधान में इसको शक्ति नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ एक फैसले इसके खिलाफ दिए, उसको उलटने के लिए इन्होंने सामान्य बहुमत से कानून बना दिया और उससे पहले अध्यादेश जारी कर दिया। इनके पास ये शक्ति नहीं है। अब जब फिर सुप्रीम कोर्ट व्याख्या करे तब ना, लेकिन जनता अपने हक के लिए, अधिकार के लिए तो लड़ेगी। एक बात और ध्यान दिला दूं दोस्तों कि किसान जो आंदोलन कर रहे हैं वो केवल एमएसपी भर का आंदोलन नहीं है, वो केवल उन पर हुए एफआईआर को वापस लेने भर का आंदोलन नहीं है, वो केवल लखीमपुर हिंसा में कार्रवाई करने का ही आंदोलन नहीं है, बल्कि उनका आंदोलन पूंजीपतियों के हाथ में अनाज का उत्पादन पूरा का पूरा बंद न हो जाए इसके खिलाफ भी है। आप जाकर देखिए, जगह जगह बड़े बड़े गोदाम बन गए हैं पूंजीपतियों के। तो अगर ये किसान आंदोलन फेल हुआ तो होगा क्या? फिर इन पूंजीपतियों के गोदामों में किसानों के उगाए अनाज बंद कर दिए जाएंगे और वहां से वो पूंजीपति अपने सुविधानुसार दाम बढ़ाते हुए थोड़ा-थोड़ा अनाज जनता में सप्लाई करेंगे। फिर अनाज होते हुए भी बहुत से लोग बगैर भोजन के रह जाएंगे।
मनमोहन सरकार ने फूड सेफ्टी एक्ट पारित किया है, लेकिन उस सरकार के अधिनियम पारित करने का क्या मतलब? क्योंकि ये सरकार तो बहुत सारे अधिनियमों को नहीं मान रही है, जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, सूचना का अधिकार। वर्तमान में सूचना के अधिकार के तहत आप सूचनाएं नहीं पा सकते हैं, बहुत हद तक सूचनाएं नहीं दी जा रही हैं, क्योंकि सरकार ने बहुत सारे जगहों पर सूचना आयुक्तों की नियुक्ति नहीं की है। तो ऐसे में किसानों का आंदोलन केवल किसानों के हितों के लिए ही होने वाला आंदोलन नहीं है, बल्कि यह संपूर्ण देश की संपूर्ण जनता के हितों के लिए किया जाने वाला आंदोलन है। और इस आंदोलन के प्रति इतनी क्रूरता बरतना यह दर्शाता है कि वर्तमान सरकार आम जनता के हितों के प्रति तनिक भी संवेदना नहीं रखती, आम जनता के वोट की इसे कोई परवाह नहीं है। देखते हैं दोस्तों स्थिति क्या बनती है। इनको प्रभु सद्बुद्धि दें और ये जनता के हितों के अनुसार आचरण करना आरंभ कर दें, संविधान की मर्यादा का पालन करें, लोकतंत्र को संरक्षित करें जिसकी इन्होंने शपथ ली है पद पर बैठते समय। अन्यथा यह देश के लिए, देश की जनता के लिए और सरकार के लिए शुभ नहीं है। जय संविधान।